Hello students, Samarth exam prep पर आपका स्वागत है। और अगर आपने समर्थ एग्जाम प्रेप की ऐप डाउनलोड नहीं की है तो प्लीज़ आप इसे प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लें, ताकि आप जीके वाले सेगमेंट के या अदर जो डोमेन के सब्जेक्ट्स हैं उनके वीडियो आप कंटिन्यूएशन में प्राप्त कर सकें, और टेस्ट है या और रिसोर्स मटेरियल है वो वहाँ से आप कंटिन्यूएशन में प्राप्त कर सकें। आज हम हिस्ट्री वाले सेगमेंट के बारे में बात करेंगे। आज हमारा क्लास है हिस्ट्री में, जो लास्ट क्लास थी हमारी धार्मिक जो दौर था उसके ऊपर हमने की थी, जो धार्मिक आंदोलन हुए थे बुद्ध और जैन धर्म के बारे में हमने बेसिकली उसमें पढ़ा था। तो आज अपनी क्लास है वो है मौर्य काल के बारे में। सबसे पहले हम देखेंगे, हमारे को हमेशा क्या चीज़ ध्यान रखनी है, क्या, क्यों, कैसे, ठीक है। और हिस्ट्री के उसमें एक चीज़ इंपॉर्टेंट हो जाती है कब, क्योंकि हिस्ट्री किसके साथ डील करता है, हिस्ट्री डील करता है टाइम पीरियड के साथ, ठीक है। तो मौर्य काल जो है वो 322 ईस्वी पूर्व से एक ईस्वी पूर्व का जो काल है उसे क्या किसके नाम से जाना जाता है, उसे मौर्य काल के नाम से जाना जाता है। ये देखिए ये क्या है, ये सांची का बौद्ध स्तूप है, जिसकी पहले बार बार क्या हो रही थी, चर्चा हो रही थी। किसने बनवाया था, अशोक ने इसको बनवाया था। और ये क्या है, जो रेड रेड एरिया आप देख रहे हैं, ये पूरा अशोक का साम्राज्य था, यानी जो मौर्य साम्राज्य था वो यहाँ तक विस्तृत था। दक्षिण भारत में कर्नाटक और ऊपर इन्होंने अफगानिस्तान तक का जो क्षेत्र था, इस पूरे क्षेत्र के ऊपर अपना साम्राज्य स्थापित किया था, ठीक है। तो आइए कुछ MCQ करते हैं और वहीं पे इसके बारे में चर्चा करते हैं। चाणक्य का अन्य नाम क्या था, ठीक है। तो चाणक्य का अन्य नाम था विष्णुगुप्त। इन्हें कौटिल्य के नाम से भी आपने पढ़ा होगा, कौटिल्य चाणक्य। तो ये वही कौटिल्य चाणक्य हैं जो विष्णुगुप्त के नाम से जाने जाते हैं। ये कौन थे? ये <clears throat> जो नंदवंश था, अपन ने पहले पढ़ा था महाजनपद काल में, नंदवंश के अंदर अंतिम शासक कौन था? पहला शासक था महापद्मनंद, अंतिम शासक था घनानंद, जिसके समय पे सिकंदर ने भारत के ऊपर आक्रमण किया था। ये उनके दरबार के अंदर क्या थे? उनके दरबार के अंदर पुरोहित का कार्य किया करते थे। कौटिल्य चाणक्य जी को उन्होंने अपमानित करके अपने दरबार से निकाल दिया। और चाणक्य जी क्या करते थे? चाणक्य जी उनको राजकाज के बारे में बातें बताते थे। तो इनको जब निकाला तो इन्होंने संकल्प लिया था कि मैं ऐसे मूर्ख राजा से राज्य को क्या करूंगा, बचाऊंगा और इनके स्थान पे कोई दूसरा राजा लेकर आऊंगा। तो ये किसको लेकर आए थे? ये लेकर आए थे चंद्रगुप्त मौर्य को। तो चंद्रगुप्त मौर्य का मेंटोर भी हैं ये, चंद्रगुप्त मौर्य को स्थापित करने वाले शासक भी हैं। चंद्रगुप्त मौर्य एक सामान्य गडरिये की तरह थे जिनको देखकर इन्होंने आगे बढ़ाया और इनको क्या किया, मगध साम्राज्य का पहला शासक बनाया, जिन्होंने मौर्य साम्राज्य की स्थापना की चंद्रगुप्त मौर्य ने। और किन के नेतृत्व में? कौटिल्य के मार्गदर्शन में यह कार्य किया। कौटिल्य ने अर्थशास्त्र नाम की पुस्तक लिखी, जो किसके ऊपर है? जो कि पॉलिटी के ऊपर किताब है, जिसे पॉलिटी की एक और बुक चलती है मैकियावली, मैकियावली की जो बुक चलती है प्रिंस, उसके समान इस बुक को माना जाता है, उससे इसकी तुलना की जाती है। अब अपने इंडियंस में एक ये कल्चर चलता है कि कुछ भी अच्छी चीज़ है, चाहे वो भले ही बाद में आई हो, अंग्रेजों से उसकी तुलना करते हैं। जैसे कालिदास का कोई नाटक है तो अपन क्या कहेंगे कालिदास को? हम कहेंगे कि ये भारत का शेक्सपियर है, लेकिन शेक्सपियर तो बहुत बाद में आए हैं। कहना क्या चाहिए कि ये यूरोप के क्या हैं, कालिदास हैं। लेकिन अंग्रेजों ने जब भारतीय साहित्य को लिखवाया या भारतीय इतिहास की जब व्याख्याएं की, तो उन्होंने इस तरीके से उसको कर दिया कि वो हमेशा डोमिनेंट स्थिति में रहें। ठीक है, तो हमारा इसका उत्तर हो गया विष्णु गुप्त। ठीक है, निम्नांकित में किसकी तुलना मैकियावेली के प्रिंस से की जाती है? तो अपनी ये बात आई गई, कौटिल्य के अर्थशास्त्र की तुलना इससे की जाती है। अब ये किताबें भी आपको याद रखनी है। वात्सायन कामसूत्र, तो कामसूत्र किसने लिखी? तो ये वात्सायन महोदय ने लिखी। ठीक है, ये मतलब जो अपने सेक्सुअल जो चीजें होती है, सेक्सुअल जो सेगमेंट है उसके ऊपर बुक है कामसूत्र। ठीक है, तिरुवल्लुवर ने लिखी तिरुकुलर कुरुल, तो तिरुवल्लुवर साउथ के वो थे, संत थे, इन्होंने ये किताब लिखी है। और कालिदास ने मालविका अग्निमित्र नाम का नाटक लिखा है, जिसमें अग्निमित्र और मालविका अवंती की जो राजकुमारी थी उनके बीच की प्रेम कथा को इसके अंदर क्या है, दिखाया है। ठीक है, वह शासक कौन था जिसने राज सिंहासन पर बैठने के लिए अपने बड़े भाई सुसीम की हत्या कर दी थी? ठीक है, तो अशोक ने अपने बड़े भाई सुसीम की हत्या कर दी थी। अशोक को क्या कहा जाता है? यह माना जाता है कि अशोक ने अपने काफी भाई थे, इनके निन्यानवे भाई बताते हैं, उनकी हत्या करके क्या है ये उस पर बैठे थे। ठीक है, अजातशत्रु कौन है? अजातशत्रु ने अपने पिता की हत्या की थी। इनके पिता का नाम क्या था? बिंबिसार। बिंबिसार। तो पहला पितृहंता था अजातशत्रु, और अजातशत्रु को फिर किसने मार दिया था? इन्हीं के बेटे कालाशोक ने इनको मार दिया था। ठीक है, निम्नलिखित में से सम्राट अशोक की वह पत्नी कौन थी जिसने उनको प्रभावित किया था? तो वो उनकी पत्नी थी कारुवाकी, ठीक है, ये कलिंग की रहने वाली थी और कारुवाकी थी जिन्होंने इनको काफ़ी प्रभावित किया था। आपने अशोका मूवी भी देखी होगी, उसके अंदर इनका काफ़ी रोल दिखाया गया है। अशोक ने अपने सभी अभिलेखों में एक रूपता से किस प्राकृत का प्रयोग किया है? कौन सी प्राकृत भाषा इन्होंने अपने शिलालेखों के अंदर, मतलब उनके अभिलेखों के अंदर देखने को मिलती है, ठीक है। तो ये अर्धमागधी इनके शिलालेखों के अंदर देखने को मिलती है, ठीक है। निम्नलिखित में से व्यक्ति कौन है जिसका नाम देवानाम प्रिय या पियदसी, पियदसी, देवानाम प्रिय पियदसी नाम आता है? तो ये मौर्य सम्राट अशोक के लिए नाम आता है। निम्नलिखित में से प्राचीनतम राजवंश कौन सा है? तो ये जो राजवंश दिए हैं इनसे पहले अगर कोई और होता, जैसे हर्यक होता, अपने पढ़ा था हर्यक होता, नंद होता, तो वो इनसे पहले के हैं, इनसे पुराने हैं, ठीक है। या शिशुनाग वंश, ठीक है, तो वो इनसे पहले के हैं, लेकिन इनमें कौन है सबसे पुराना? मौर्य है, ठीक है। अपने को देखो हिस्ट्री में क्या है, टाइम पीरियड को देखना है, साथ में ऑप्शंस भी देखने हैं। ऑप्शंस में जो दिया है उसी के हिसाब से हमको क्या करना है, आंसर ड्राइव करना है। कौटिल्य चाणक्य किसका प्रधानमंत्री था? तो ये आपने अपने पढ़ लिया, चंद्रगुप्त मौर्य का प्रधानमंत्री था। सांची किस कला व मूर्ति कला को निरूपित करता है? तो सांची का जो स्तूप था अभी चित्र आया ही था, तो ये बौद्ध कला को निरूपित करता है, बौद्ध कला को दर्शाता है। प्राचीन भारत का वह प्रसिद्ध शासक जिसने अपने जीवन के अंतिम दिनों में जैन धर्म को अपना लिया था। लास्ट क्लास जब हमने की थी धार्मिक आंदोलन वाली, धार्मिक उसकी, तो उसमें अपने क्या चीज़ देखी थी कि जो अशोक के दादाजी थे चंद्रगुप्त मौर्य, उन्होंने क्या किया था, अपने अंतिम समय में जैन धर्म अपना लिया था, ठीक है, चंद्रगुप्त मौर्य। मौर्य साम्राज्य की स्थापना किसने की थी? तो मौर्य साम्राज्य की स्थापना चंद्रगुप्त मौर्य ने की थी। उनके बाद शासक कौन बना था? उनके साथ साथ शासक बना था बिंदुसार। अब इसी क्वेश्चन को कैसे बनाया जा सकता है? निम्न में से कौन मौर्य साम्राज्य से संबंधित शासक नहीं है? बिंदुसार, चंद्रगुप्त मौर्य, अशोक, बिंबिसार। तो अब बिंबिसार और बिंदुसार में आप क्या हो सकते हो, कंफ्यूज हो सकते हो। बिंदुसार कौन था? अशोक का पिता था, लेकिन बिंबिसार कौन था? हर्यक वंश का संस्थापक, जिसकी उसके पुत्र अजातशत्रु ने क्या कर दी थी, हत्या कर दी थी, ठीक है।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मौर्य साम्राज्य में प्रचलित मुद्रा का नाम क्या था? मौर्य जो साम्राज्य था उनमें मुद्रा कौन सी मुद्रा चलती थी? ठीक है, पण, तोल, दिनार, कांकड़ी। तो कौन सी मुद्रा चलती थी मौर्य साम्राज्य के अंदर? तो मौर्य साम्राज्य के अंदर पण चलता था उस टाइम पे। ठीक है, ये अपने को क्या रखना है, याद रखना है, क्या चलता था? पण चलता था। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन मौर्य वंश का शासक नहीं है? मौर्य वंश का शासक कौन नहीं है? अजातशत्रु, अशोक, चंद्रगुप्त, बिंदुसार। अब ये तो क्या आपको बहुत आसान सा सवाल दे दिया, बिंदुसार की जगह बिंबिसार डाला होता तो एक बार आपको सोचना पड़ता, पर अब तो कर दोगे भाई, बिंबिसार का बेटा था अजातशत्रु, ये उसमें नहीं है। निम्नलिखित में से अशोक का उत्तराधिकारी कौन था? अशोक के बेटे का नाम पूछ रहा है भाई, अशोक का बेटा कौन था? ठीक है, तो अशोक के बेटे का नाम क्या था? कुणाल था अशोक के बेटे का नाम। ठीक है, मौर्य वंश का अंतिम शासक कौन था? मौर्य वंश का अंतिम शासक कौन था? बृहद्रथ। ठीक है, अंतिम शासक था बृहद्रथ। ठीक है, इसकी क्या कर दी गई थी? हत्या कर दी गई थी और मौर्य साम्राज्य को क्या कर दिया गया था? समाप्त कर दिया गया था। ठीक है, मुद्रा राक्षस का लेखक निम्नलिखित में से कौन है? मुद्रा राक्षस एक किताब का नाम है भाई, और इसका लेखक है विशाख दत्त। मुद्रा राक्षस किस काल की किताब है ये पूछा जाए तो ये चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार के अंदर जो दुर्भिसंधि होती थी, दरबार के अंदर जो नेक्सस बने हुए थे, जो षड्यंत्र होते थे, उनके बारे में ये किताब है। इसका नाम है मुद्रा राक्षस। ठीक है, और लिखी थी विशाख दत्त ने। तो ये इंपॉर्टेंट किताब है, कौटिल्य चाणक्य वाली, मेगस्थनीज की इंडिका, ये सब किसके काल की हैं? ये मौर्य काल की किताबें हैं। विशाख दत्त के नाटक मुद्रा राक्षस की विषय वस्तु क्या है? तो ये चंद्रगुप्त के समय में दरबार की दुर्भिसंधियों के बारे में बात करती है। ये अपन ने सवाल अभी कर लिया। इसी तरीके के क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। ठीक है, मालवा, गुजरात और महाराष्ट्र किस शासक ने पहली बार जीते थे? तो ये इतने बड़े क्षेत्र को किसने विजेत किया था? तो पहली बार इसे जीता था चंद्रगुप्त मौर्य ने। मौर्य काल में शिक्षा का सर्वाधिक प्रसिद्ध केंद्र कौन सा था? तो मौर्य काल के अंदर शिक्षा का सर्वाधिक प्रसिद्ध केंद्र था तक्षशिला। अब इसमें कई बार आपको नालंदा पे ध्यान जाएगा, नालंदा प्राचीन केंद्र जरूर था, लेकिन तक्षशिला सबसे प्रसिद्ध केंद्र था उस टाइम का। मेगस्थनीज की पुस्तक का नाम क्या है? तो मेगस्थनीज की पुस्तक का नाम है इंडिका। मेगस्थनीज कौन था? तो ये सेल्यूकस का क्या था? सेल्यूकस का दूत था, ये सेल्यूकस का राजदूत था। अब सेल्यूकस कौन था? ये सिकंदर का सेनापति था। ठीक है, तो ये जो दूत आया था कौन? मेगस्थनीज, ये भाई भारत में आने के बाद इनके दरबार में रहा था चंद्रगुप्त मौर्य जी के में, और इन्होंने को, कौन सी किताब लिखी थी? इंडिका नाम की पुस्तक इन्होंने लिखी थी। और इन्होंने उस टाइम की जो राजनीतिक और सामाजिक स्थिति थी उसके ऊपर इन्होंने उल्लेख किया है। ठीक है, पाटलिपुत्र को किसने सर्वप्रथम राजधानी बनाया था? पाटलिपुत्र को किसने सर्वप्रथम राजधानी बनाया? तो इसका उत्तर है चंद्रगुप्त मौर्य ने पाटलिपुत्र को सर्वप्रथम राजधानी बनाया था। चंद्रगुप्त का महल मुख्यतः किसका बना हुआ था? तो चंद्रगुप्त का महल मुख्यतः लकड़ी का बना हुआ था, क्योंकि इसके जितनी भव्यता से इसका वर्णन किया है इंडिका पुस्तक के अंदर वैसे कोई अवशेष नहीं मिले हैं, तो ये माना जा रहा है कि इसे किसका बनाया गया था? लकड़ी का बनाया गया था। बराबर गया के जिलाओं में गुफाओं का उपयोग किसके आश्रय के लिए किया गया था? तो ये जो बराबर में गया की जो गुफाएं थी ये अशोक ने, अशोक और फिर उनके बाद उनका पोता हुआ था दशरथ, कुणाल का बेटा। तो दशरथ ने भी गुफाएं बनाकर क्या की थी? आजीविक संप्रदाय को क्या की थी? दान में दी थी रहने के लिए। और अशोक ने भी बराबर की गुफा जो थी गया जिला में, बिहार में, जहां पे महात्मा बुद्ध को ज्ञान प्राप्त हुआ था, इन्होंने बौद्ध धर्म ग्रहण कर लिया था। तो जो आजीविक संप्रदाय के लोग थे उन लोगों को इन्होंने क्या की थी? दान में, दक्षिणा में दी थी। किस अभिलेख से यह साबित होता है कि चंद्रगुप्त मौर्य का प्रभाव पश्चिमी भारत तक फैला हुआ है? अब पश्चिम भारत तक इसका देखना है तो अशोक का गिरनार अभिलेख, चंद्रगुप्त के बारे में बात की जा रही है, अशोक का सोपारा अभिलेख, ठीक है, रुद्रदामन का जूनागढ़ अभिलेख और कलिंग अभिलेख। कलिंग कहाँ पड़ता है? उड़ीसा में पड़ता है, ठीक है। और ये बात कहाँ की कर रहा है? ये पश्चिम की बात कर रहा है। तो ये जो अशोक का सोपारा का अभिलेख है, इससे ये बात पता चलती है कि चंद्रगुप्त मौर्य का प्रभाव है वो कहां पर था? पश्चिम तक इनका प्रभाव था, ठीक है। नेक्स्ट अपना क्वेश्चन है, सॉरी, केवल वह स्तंभ जिसमें अशोक ने स्वयं को मगध का सम्राट बताया है। एक ही स्तंभ कह रहा है जिसमें उसने, उन्होंने अपने को क्या है, मगध का सम्राट बताया है। तो वो कौन सा है? वो है मस्की का लघु शिलालेख, ठीक है। तो इन्होंने मस्की का लघु जो स्तंभ लेख है उसके अंदर अपने आप को क्या बताया है? मगध का सम्राट बताया है। ये एक सूची दी है, इसमें क्या करना आपको? मिलान करना है। ऐसे क्वेश्चन को देख के बिल्कुल भी विचलित नहीं होना। इसमें सबसे ज्यादा अपन ने किसके बारे में पढ़ा? अशोक के बारे में और चाणक्य के बारे में। अब चाणक्य का नाम क्या था? विष्णुगुप्त। अशोक को क्या कहा जाता था? पियदसी देवानाम प्रिय। तो ये दो को जब आप मिलाओगे तो भी अपने आप सवाल निकल जाएगा। सी में एक आना चाहिए, तो सी में एक एक में ही है। सिर्फ एक चीज जानने से आपका एक क्वेश्चन आसानी से ड्राइव हो गया है। तो ऑप्शंस को, बड़े ऑप्शन देख के घबराना नहीं है। जो एक चीज अपने को हंड्रेड परसेंट श्योरिटी है उसको पकड़ के क्वेश्चन को करने का प्रयास करना है, और नब्बे परसेंट वो सवाल आपका एक ऑप्शन से हो जाएगा, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन इसीलिए बनाए जाते हैं ताकि आप उस चीज़ को, उस चीज़ में ना फंसो। ये साइकोलॉजिकल एक तरीके का आपका टेस्ट होता है, ठीक है। तो ए में क्या है, दो है। चंद्रगुप्त में को सेंड्रोकोटस कहा जाता था, बिंदुसार को अमित्रघात कहा जाता था, अशोक को पियदसी और चाणक्य को विष्णुगुप्त कहा जाता था, ठीक है। ये अपने इनके उपनाम हो गए जो उस टाइम पे प्रचलित थे, ठीक है। अशोक ने श्रीलंका में बौद्ध धर्म का प्रचार करने के लिए किसे भेजा था? तो लास्ट क्लास आप याद करो, उसमें हमने ये बात की थी कि किन्हें भेजा था। महेंद्र नाम का इनका पुत्र था, संघमित्रा इनकी बेटी थी, इन दोनों को भेजा था। अशोक के मनसेहरा पाकिस्तान एवं शाहगढ़ी पाकिस्तान से प्राप्त वृद्ध शिलालेखों में किस लिपि का बड़े स्तर पर प्रयोग हुआ है? तो इस पे खरोष्ठी लिपि का बड़े स्तर पर प्रयोग किया गया है, ठीक है। निम्नलिखित अभिलेखों में से किसमें अशोक का नामोल्लेख हुआ है? ये जो अभिलेख दिए गए हैं इनमें किसमें अशोक का क्या है, नाम का उल्लेख किया गया है? तो जो गुर्जरा मस्की का जो अभिलेख है उसके अंदर अशोक के नाम का उल्लेख किया गया है, ठीक है। निम्नलिखित में से किन दक्षिण भारतीय जातियों का उल्लेख अशोक के शिलालेख में किया गया है? यह आपकी जो ट्वेल्थ की एनसीईआरटी है उस एनसीईआरटी के अंदर ये दिया गया है। तो किन किन का उल्लेख किया गया है? तो इसमें उल्लेख किया गया है चोल, चोल का उल्लेख आया है, पल्लव का उल्लेख आया है, पांडव का उल्लेख आया है, सतीपुत्र का, केरलपुत्र का और विष्णुकुंड का। तो ये नाम आए हैं। तो इसमें इन्होंने चोल, चेर, पांडे और चेर के लिए उन्होंने इस्तेमाल किया है केरल पुत्र और श्रीलंका वालों के लिए किया है सत्यपुत्र। तो ये पल्लव का इन्होंने कोई उल्लेख नहीं किया गया है। अब दो को काटते हैं अपने, एक बार देखते हैं। तो ये कट गया ऑप्शन, ये ऑप्शन कट गया, ठीक है। एक अपने को पता है कि भाई विष्णुकुंड का उल्लेख नहीं किया तो चार कट गया, ठीक है, ये छह कट गया, तो अपने पास उत्तर बचा एक तीन चार पांच, ठीक है। तो इन्होंने चोल का, पांडे का, सतीपुत्र और केरल पुत्र का उल्लेख किया है, ठीक है। अशोक के बारे में जानने के लिए महत्वपूर्ण स्रोत क्या है? तो खुद उनके शिलालेख हैं, सबसे ज्यादा अच्छी जानकारी उन्हीं से मिलती है। अशोक के काल में कौन सी लिपि दक्षिण भारत में प्रवर्तित हुई थी? अशोक के काल में कौन सी लिपि दक्षिण भारत में, कौन सी लिपि का विकास हुआ था दक्षिण भारत के अंदर, कौन सी लिपि गई थी? तो ब्राह्मी लिपि को दक्षिण भारत में अशोक ने ही स्थापित किया था। उस टाइम तक वहां पे ब्राह्मी लिपि का इतना ज्यादा विस्तार नहीं था, ठीक है।
किस मौर्य सम्राट ने एक विदेशी राजा सीरिया के एंटियोकस एक से अंजीर, शराब और दार्शनिक को भारत भेजने के लिए कहा था? तो ये अपने चंद्रगुप्त मौर्य जी थे ना, इन्होंने कहा था कि भाई ये चीजें हमारे यहाँ पे भेज दो, क्या? अंजीर, शराब और दार्शनिक। तो उन्होंने कहा था अंजीर और शराब तो बहुत भेज देंगे, लेकिन हमारे दार्शनिक खरीद फरोख्त की चीज नहीं है। ठीक है। अशोक द्वारा कलिंग पर चढ़ाई की जानकारी के लिए कौन सा सबसे महत्वपूर्ण अभिलेख है? किस अभिलेख से सबसे ज्यादा इस चीज की जानकारी होती है, या जो भी कोई लेखन शैली लेख की चीज है उससे किससे पता चलता है कि उन्होंने कलिंग के ऊपर आक्रमण किया था? तो तेरहवां व्रत शिलालेख है, उससे इस चीज की जानकारी मिलती है। मौर्य काल में गुप्तचरों को क्या कहा जाता था? तो मौर्य काल में गुप्तचरों को गूढ़ पुरुष कहा जाता था। जो एक स्थान पर रहकर गुप्तचरी का काम करते थे उनको संस्था, और जो घूम घूम कर गुप्तचरी करते थे उनको क्या कहा जाता था? उन्हें संचार कहा जाता था। तो इसको सिंपली याद रखना है, एक जगह पे रहते थे उनको संस्था, घूम घूम के करते थे उनको संचार, और गुप्तचर को गूढ़ पुरुष कहा जाता था। किस शिलालेख में सभी मनुष्य मेरे बच्चे हैं ये बात कही गई है? तो ये जो पृथक कलिंग शिलालेख है इसके अंदर ये बात कही गई है कि सभी मनुष्य मेरे बच्चे हैं। और हिंसा के प्रति आंतरिक दुख भी उन्होंने कलिंग का जो पृथक शिलालेख है उसी के अंदर प्रकट किया है। तो ये दोनों को एक क्वेश्चन आपको अब क्लियर होने चाहिए, क्योंकि उन्होंने बौद्ध धर्म ग्रहण कर लिया था और अहिंसा के समर्थक बन गए थे, युद्ध की नीति उन्होंने छोड़ दी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस शिलालेख में अशोक की ये घोषणा अंकित है कि किसी भी समय, चाहे मैं खाता रहूं या रानी के साथ विश्राम करता रहूं या मैं अपनी अंतशाला में रहूं, जहां भी रहूं, मेरे महामात्य मुझे सार्वजनिक कार्य के लिए संपर्क कर सकते हैं। देखो कितनी अच्छी बात है ये। राजा के लिए इससे बेहतर क्या हो सकता है प्रजा के लिए कि एक ऐसा राजा हो जिनसे आप हमेशा मिल सकते हो, अपनी मतलब जो बात है वो उनके सामने रख सकते हो। तो ये क्वेश्चन है कि भाई ये इन्होंने किस शिलालेख के अंदर ये बात कही थी? तो यही बात इन्होंने छठे शिलालेख के अंदर ये बात कही। ठीक है। निम्नलिखित में से कौन अवरोही क्रम में जिला के स्तर पर अधिकारियों का नाम बताता है? तो सबसे पहले स्तर पे कौन होता था? सबसे पहले स्तर पे होता था प्रादेशिक, फिर होता था राजुक और फिर होता था युक्तक। ठीक है, तो प्रादेशिक, राजुक और युक्तक। ठीक है, विष्टि क्या है? तो विष्टि उस टाइम पे मौर्य काल के अंदर जो बेगारी की जाती थी उसे विष्टि कहा जाता है। और इसका उल्लेख किसने किया है? इसका उल्लेख इंडिका पुस्तक के अंदर किया गया है कि कुछ लोगों से बेगारी करवाई जाती थी, दास की तरह उन्हें रखा जाता था। ठीक है, सांची का स्तूप किसने बनवाया था? तो सांची का स्तूप अशोक ने बनवाया था, ठीक है। अशोक के शिलालेखों को पढ़ने वाला प्रथम अंग्रेज कौन था? तो अशोक के जो अभिलेख है इन्हें पढ़ने का श्रेय जाता है जेम्स प्रिंसेप को, ठीक है। इन्हें एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल का क्या बनाया गया था? अध्यक्ष बनाया गया था। और इन्होंने क्या किए थे? अशोक के शिलालेखों को सर्वप्रथम पढ़ा था। कलिंग युद्ध की विजय तथा क्षत्रियों का वर्णन अशोक के किस शिलालेख में किया गया है? कलिंग को जीत लिया और क्षत्रियों पर इन्होंने विजय प्राप्त कर ली, इसका उल्लेख इनके तेरहवें शिलालेख के अंदर किया गया है। अशोक ने दो सौ इकसठ ईस्वी पूर्व कलिंग को जीतने के बाद क्या किया? अपने राज्य की सीमा बढ़ाई, विश्व विजय के लिए निकल पड़े, रक्तपात देखकर युद्ध नीति को सदा के लिए छोड़ दिया, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो भारी रक्तपात देख के युद्ध नीति छोड़कर धम्म नीति अपना ली, बौद्ध धर्म ग्रहण कर लिया। ये हमारा इसका आंसर हो जाएगा। जो इस शिलालेख है, ठीक है, इन शिलालेखों में देखो कंफ्यूजन हो जाता है, मेरे को भी कंफ्यूजन हो सकता है और मेरे को बहुत बार होता भी है, ऑनेस्टली आपको बताऊं, ऐसे ही कंफ्यूजन आपको भी हो सकता है। इन शिलालेखों को आपको ऐप के ऊपर एक टेबल बना के इस तरीके का जो कंटेंट है जो आपको कंफ्यूज कर सकता है वो आपको मटेरियल दे दिया जाएगा, उसको आपको वहाँ से पढ़ना है और रटना है, क्योंकि बहुत ज़्यादा चांस है कि यहाँ से कोई सवाल पूछ लिया जाए। क्योंकि अशोक के जो समय की चीज़ें उनमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है? अशोक के शिलालेख, ठीक है। अशोक के अधिकांश अभिलेख किस भाषा व लिपि में है? तो प्राकृत भाषा है और ब्राह्मी लिपि है। अशोक के जो शिलालेख संगम राज्य के बारे में हमें बताते हैं तो वो कौन से हैं? तो संगम दो लोगों का भाई संगम होता है, दो चीज मिलती है तो संगम कहलाती है, ठीक है। एक तो मैं, जैसे तेरा मेरा संगम, ठीक है, तो कितने लोग? दो लोग और कितना? तेरा मेरा, तो दूसरा और तेरहवां, ठीक है। तो उत्तर क्या हो जाएगा इसका? दूसरा और तेरहवां। संगम दो लोगों में होता है और तेरा मेरा बोलते हैं, तेरा मेरा संगम, तेरहवें और दूसरा जो शिलालेख है उसके अंदर क्या बताया गया है? संगम राज्य के बारे में बताया गया है। संगम राज्य कौन सा है? नीचे तमिलनाडु का जो क्षेत्र था उसके ऊपर जो चोल चेर पांड्य वाला जो क्षेत्र था उस क्षेत्र को क्या कहा जाता है? संगम राज्य के नाम से जाना जाता है। निम्नलिखित में से किस राज्यादेश में अशोक के व्यक्तिगत नाम अशोक का उल्लेख मिलता है? भाई अशोक का जो नाम है अशोक, ये किसके अंदर मिलता है? तो ये रुमनदेई, मास्की और विशिष्ट कलिंग राज्यादेश, तो ये मास्की का जो राज्यादेश है उसके अंदर इसका उल्लेख मिलता है।
निम्नलिखित वक्तव्यों में से कौन सा एक वक्तव्य अशोक के प्रस्तर स्तंभों के बारे में गलत है? अशोक के जो पत्थर के स्तंभ है उनके बारे में कौन सा एक सही नहीं है, ये पूछ रहा है। गलत है मतलब सही नहीं है। इन पर बढ़िया पालिश है, बिल्कुल है, आज तक भी ऐसी चमक है इनके ऊपर। ये अखंड है, एक पत्थर से बनाए गए हैं, एकाश्म है, मोनोलिथिक है, बिल्कुल है। स्तंभों का सेप्ट शुंडाकार है, ये बात भी बिल्कुल ठीक है। ये स्थापत्य संरचना के भाग हैं, नहीं, ये क्या है, स्वतंत्र हैं, स्थापत्य संरचना के भाग नहीं है। स्थापत्य संरचना के भाग कौन से थे? ईरान के जो स्तंभ हैं वो इसके भाग हैं। इसलिए ये आरोप लगाया जाता है कि अशोक के स्तंभ हैं वो ईरान के स्तंभों की कॉपी है, लेकिन उसके विरोध में यही बात कही जाती है कि वो स्थापत्य संरचना के भाग थे, जबकि इनकी संरचना स्वतंत्र रूप से राजा के आदेश के बताने के लिए स्थान स्थान पर पृथक रूप से की गई है। ठीक है, तो ये आज की अपनी क्लास थी। मौर्य काल के बारे में जो क्वेश्चन थे, मोस्ट प्रोबेबल क्वेश्चन थे, वो आपको बताए गए हैं। इससे रिलेटेड पीडीएफ और जो और रिसोर्स मटेरियल है वो आपको ऐप के ऊपर मिल जाएगा। Thank you, thank you very much for today's class.